अब तो कहानी बहुत पुरानी हो गई। अब तो जो हुआ है, पैंतीस एक खत्म, धारा 370 खत्म। वो महबूबा मुफ्ती कहती थी आईन ने हमें एक अपना झंडा दे रखा है, वो झंडा भी खत्म। वो कहती थी तिरंगे को झंडा दिखाने वाला नहीं मिलेगा, तिरंगे की कतार डल लेक पे दिखने लगी। वो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे खत्म, आईएसआईएस का झंडा खत्म। तो मुझे लगता है वो कुछ कुछ वैसी बात हो गई जैसे वो अंग्रेजों के जमाने वाली बात होती थी, तीन चार सालों में ही इतना बड़ा परिवर्तन आ गया। तो मुझे लगता है वो विषय तो समाप्त हो गया।
कुछ चीजें लेकिन कश्मीर में अभी भी बाकी हैं, जैसे कि आतंकवाद अभी पूरी तरीके से खत्म नहीं हुआ।
हाँ, नहीं, मैं बिल्कुल मानता हूं। नहीं, आपकी बात बिल्कुल सही है। आतंकवाद जब हम आए तो सिर्फ कश्मीर में नहीं था। मैं आपसे विनम्रता से पूछूं, इस देश का एक इलाका बताइए जहां आतंकवादी हमले ना होते हों। चंडीगढ़, जयपुर, दिल्ली, लखनऊ, उस समय नाम फैजाबाद था, वाराणसी, पटना, गया, गुवाहाटी, हैदराबाद, चेन्नई, बेंगलुरु, नागपुर, नासिक, मुंबई, पुणे, अहमदाबाद, बताइए कहां नहीं था। चलती ट्रेन में धमाके, चलती बस में धमाके। आप याद करिए, एयरपोर्ट, रेलवे स्टेशन पर लिखा रहता था छूना नहीं, कोई चीज धमाका हो सकता है। आज दिखता है कहीं? आज वो सिमट कर दक्षिण कश्मीर के चार जिलों तक हम उसे सीमित करने में सफल हुए हैं। ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार की।
जी।